हिजाब नहीं तो हिजाब नहीं आना जहां पर हिजाब पहले से पेंटे हुआ हिजाब पेंट कर जा सकते हैं कोट का इंट्री मॉडर आया है इसकुल कर जाकर छोटे छोटे बच्चों को हिजाब निकालने के लिए कहा जा रहा है लड़कियों को डराया जा रहा है, उनके जहन को खराब किया जा रहा है, हिजाब को निकालने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि DC खुद चार दिन हुआ है आकर और ऐसे अपनी चाल बताना शुरू करें है हम DTPI साब को बोले हैं कि आप अपनी तरफ से वो ASI के उपर FIR करें अगर आप उसके उपर FIR करते तो हम आप के उपर FIR कराने का काम हम करेंगे आप लोगों को मालूम है कली एक इस्टेट जवर की कॉलनी में उर्दू इस्टेट जो वहां पर उर्दू मीडियम स्कूल है गौवर्मेंट का वहां पर कल सुबा में DC साफ खुद जाकर कुछ मीडिया वालों को साथ लेकर जाकर जो हमारे बहने वहां पर बैठे थे उन्हें फोर्स बुर्ली करकर हिजाब लिकाला गया उसी के बाद हमने स्पॉर्ट पर स्कूल को पहुचा इस्कूल के मैनेजमेंट से बात की वहां पर सरकल साफ भी थे हम सरकल साफ को ओडर कॉपी बता है हाई कोट का जो इंट्रीम ओडर हुआ है वह बता हैं कि जो सीडीसी कमेटी जो प्रिस्क्राइब करिये पहले से जो हिजाब नहीं तो हिजाब नहीं आना जहां पर हिजाब पहले से पेंते हुआ हिजाब पेंट कर जा सकते कोट का इंट्रीम ओडर आया है उसके बात यह लोग क्या कर रहे हैं कोट का ओडर आने के बान को की कि लिए कहा जा रहा है वहां पर कुछ मीडिया वाले डायरेक्ट लिस्कुल में घुसकर छोटे बच्चों के वीडियो ले कर मीडिया में तार्गेट करेंगे तो इसके खिलाफ ऑम फ़ॉरां कर दीसी वहां पर मौझूद रहने के बाद अब हम डिसी को डिस्टिक अडिमिस्टेशन को कम्लेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि डिसी खुद चार दिन हुआ आकर और ऐसे अपनी चाल बताना शुरू करें हैं तो फॉरान हम आर्सी साहब के पास चले गए रिजिनल कमिशनर के पास रिजिनल कल का दिन चले गए हम आराम से रहें के आने वाले कल से एक चीज नहीं होगी लेकिन कल का एक दिन नहीं जाता आज सुबह में फिर से न्यूज आती है फरताबात फरताबात गौं में विलेज में वहां पर इसकुल्स पर जाकर फिर इसी तरीके चोटे बच्चों को उसके सब्सक्तिला कर उसके सब्सक्राइब क्याoudní क्या एक उप्सक्चक्न काव्यागाएं कि यह कॉलेज के लिए है कॉलेट आपको तयाखुन दिये हैं कि आज से फिर ऐसा नहीं होगा और गुलबरगा डिस्ट्रिक्ट के जो जो स्कूल से वहाँ पर इसकूल के मैनेजमेंट को यह आप फॉरान इंटीमिशन दीजिए कि स्कूल पर ऐसा हमला ना किया जाएगा मैं आपको पॉलिस डिपार्टमेंट का भी कर रहा हूं कल हम इमेरेट जो स्कूल को गयते हमें अंदर आने नहीं दिया गया पॉलिस वाले भायर थे लेकिन वह हम जब देख रहे हैं तो हमारे सामने से सब्सक्राइब बात करें तो सरकल साब बोले कि इसा कुछ नहीं हुआ उसके बाद हम देखते हैं कि मीडिया में पूरे वीजल चला शुरू होते हैं कि बच्चों को इज़्याब लिकाला जा रहा है बच्चों के हमें सरकल साब करें कि हमारी duż क्या सेक्यूरेटी के लिए सब्सक्राइब वाले हिजाब लिका लेंगे नई लिका लेंगे इसके ओपर हमारा क्या भी मामला नहीं है सरकल साथ यहां पर हैं कल कहे थे उन्होंने आज फरताबाद में एसाई स्कूल्स में लाकर एसाई की डूटी वह मेरी बहन को प्रोटेक्शन देना है उसका काम यह नहीं है कि उसके सर से हिजाब लिकाला जाएगा उसके बावजूद भी हो एसाई दलिंदा ऐसा काम करता है तो इंशाल्ला उसके ओपर एफायर हम डीडीपिया साब को बोले लड़कियों को डराया जा रहा है उनके जहन को खराब किया जा रहा है हिजाब को निकालने के लिए कहा जा रहा है ये हिजाब निकालने के नहीं ये लोग संगिये ये लोग संग परिवार से आते हैं उनको साथ रखकर ये काम कर रहे हैं ये लोग हिजाब निकालने के लि कि मेरे मा और भेहनों से घुजारिश करता हूं हम जब तक है पहला हाइसला घुल वरकर को क्हों को को कॉल कीजे